नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 9 April 2019 के इंपॉर्टेंट Current Affairs. स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन से, और उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा चैनल को, साथ में बेल बटन जरूर प्रेस कर लीजिए, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आते रहेंगे जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी। और मैं आपको बता दूँ, अपने दो चैनल हैं, एक तो यही चैनल है मीत Academy और एक है technical government job all over India. Technical government job all over India पे जो भी ऑल इंडिया की गवर्नमेंट जॉब्स आती है, सारी जानकारी आपको वहाँ पे मिल जाया करती है। अगर आपने उस चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया, उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उससे भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वो हमारा पुराना चैनल है, दो लाख प्लस सब्सक्राइबर है हमारे पास वहाँ पे, तो उससे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इंस्टाग्राम पे फॉलो करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, उसका लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। TELEGRAM GROUP को ज्वाइन करना भी मत भूलिएगा, उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टार्ट करेंगे आज के हमारे Current Affairs फर्स्ट क्वेश्चन से। Which cafe launched in the Kerala state, यानी केरल राज्य में या केरल स्टेट में कौन सा कैफे अभी लॉन्च किया गया है। सो, कौन सा कैफे लॉन्च किया गया है? Cafe scientific. याद रखिएगा, इस तरह के क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट रहते हैं, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। एक्चुअल में ऑडियंस यानी कि जनता के बीच में इंपॉर्टेंट जो फैक्ट रहते हैं, मतलब इंटरेस्टेड जो तरीके हैं, मेथड हैं, ठीक है, उससे साइंस को और बढ़ावा देना उस और उसकी अहमियत के लिए ये है कैफे साइंटिफिक, याद रखिएगा, जो कि अब केरल में लॉन्च किया जाएगा। बात हो रही है केरल की, सो इसकी कैपिटल क्या है? तिरुवनंतपुरम, नोट कर लीजिएगा। और गवर्नर कौन है? पी सदाशिवम। एंड सीएम यानी कि चीफ मिनिस्टर कौन है? पिनरई विजयन जी। सो केरल के बारे में भी आप इतना ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, NTPC has a loan agreement of rupees 2000 crores with which bank, यानी एनटीपीसी ने किस बैंक के साथ 2000 करोड़ रुपए का ऋण समझौता किया है, यानी कि लोन एग्रीमेंट किया है। सो किस बैंक के साथ किया है? सबसे पहले एनटीपीसी की फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, national thermal power corporation. So इसकी फुल फॉर्म आप जरूर याद रखिएगा। अब एनटीपीसी ने केनरा बैंक के साथ, यानी ऑप्शन थर्ड इसका सही आंसर है, केनरा बैंक के साथ 2000 करोड़ का लोन एग्रीमेंट किया है। बात कर रहे हैं हम केनरा बैंक की और साथ में कर रहे हैं एनटीपीसी की। सबसे पहले केनरा बैंक की आपको एक बेसिक चीज़ याद रखनी है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि केनरा बैंक की इंडिया में कब स्थापना हुई थी। काफ़ी एग्जाम में रिपीट हो चुका है ये वाला क्वेश्चन। तो केनरा बैंक की इंडिया में स्थापना हुई थी 1906 में, यानी 1906 में इसकी स्थापना हुई थी। और किसके द्वारा की गई थी? श्री अम्मेबल सुब्बा राव पई द्वारा। याद रखिएगा, श्री अम्मेबल सुब्बा राव पई द्वारा केनरा बैंक की 1906 में स्थापना की गई थी इंडिया में। और श्री अम्मेबल सुब्बा राव पई ये है कौन, ये आपको याद रखना है। तो याद रखिएगा, ये एक ग्रेट विजनरी थे और फिलैंथ्रोपिस्ट थे, यानी कि महान दूरदर्शी थे और एक परोपकारी थे, जिनके द्वारा स्थापना की गई थी बैंक की।
अब साथ में एनटीपीसी की बात हो रही है जिसकी फुल फॉर्म मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है और इसकी स्थापना हुई थी 1975 में, यानी 1975 में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम के चेयरमैन कौन है? मिस्टर गुरदीप सिंह जी। आपको याद रखना है एनटीपीसी के प्रेजेंट टाइम के चेयरमैन है गुरदीप सिंह जी। नेक्स्ट देखिए, which railway station has been renamed, यानी कि किस रेलवे स्टेशन का नाम अभी बदला गया है। सो, अभी अभी किस रेलवे स्टेशन का नाम बदला गया है? चेन्नई का। चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है। सो, याद रखिएगा चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है। और आपसे क्वेश्चन घुमा के पूछा जा सकता है कि इसका नया नाम क्या रखा गया है, मतलब क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या रखा गया है। सो, याद रखिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा, हो सकता है तो लिख लीजिए doctor M G Ramachandran Chennai central railway station रखा गया है। डॉक्टर एम जी रामचंद्रन जी पूर्व मुख्यमंत्री है चेन्नई के, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, which country joined the international solar alliance, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस में कौन सी कंट्री या कौन सा देश अभी शामिल हुआ है। सो, कौन सी कंट्री शामिल हुई है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में? बोलीविया, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। बोलीविया शामिल हुई है। और इंटरनेशनल सोलर अलायंस ये है क्या, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सो, मकर रेखा और कर्क रेखा के बीच जितने भी मतलब देश है, जितने भी मतलब कंट्रीज है, इन सब का अलायंस है, यानी कि गठबंधन है ये, ठीक है। सो याद रखिएगा। और सोलर एनर्जी का यूज़ करना, सोलर एनर्जी का यूज़ किस तरह से करना है और बेटर यूज़ उसका किस तरह से करना है, मेन इसका यही पर्पस है। और ये इसलिए किया गया है ताकि सोलर एनर्जी का मैक्सिमम यूज़ किया जा सके, मैक्सिमम और अच्छे से इसका यूज़ किया जा सके। और ये भी इम्पोर्टेंट है कि 2015 में, याद रखिएगा 2015 में इसकी शुरुआत की गई थी, यानी इसकी स्टार्टिंग की गई थी, पेरिस में की गई थी, याद रखिएगा इंटरनेशनल सोलर अलायंस की। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे इंटरनेशनल सोलर अलायंस का? गुड़गांव में। इसी के साथ बोलीविया के बारे में भी थोड़ी जानकारी आपको होनी चाहिए, मतलब इसकी कैपिटल क्या है? सुक्रे, S U C R E, ठीक है। लिखने में वैसे सुकर भी बोलते हैं, सुक्रे है वैसे एक्चुअल में। और इसकी करेंसी क्या है? बोलीवियन, बोलीवियनो, ठीक है, आपको याद रखना है। और इनके प्रेजेंट टाइम के प्रेसिडेंट कौन है? एवो मोरालेस। स्पेलिंग लिख लीजिएगा, ईवो ई वी ओ, ठीक है, Morales M O R A L E S. फिर से रिपीट करूंगी, E V O, Evo M O R A L E S, यानी मोरालेस। नेक्स्ट देखिए, Which award won the PV Sindhu and Neeraj Chopra. यहाँ मैंने हिंदी में लिखना था, बाई मिस्टेक दोनों इंग्लिश में ही टाइप हो गए हैं। Which award won the PV Sindhu and Neeraj Chopra, यानी कि पीवी सिंधु और नीरज चोपड़ा को अभी अभी कौन सा पुरस्कार दिया गया है? सो कौन सा पुरस्कार दिया गया है? ई एस पी एन, यानी ऑप्शन थर्ड इसका सही आंसर है। और दोनों में से सिर्फ आपको एक नाम भी दिया जा सकता है, दोनों नाम भी दिए जा सकते हैं, या ऑप्शन में या क्वेश्चन में। सो आपको दोनों नाम रट लेने हैं कि पीवी सिंधु और नीरज चोपड़ा है जिनको ई एस पी एन यानी कि entertainment and sports programming network award इनको दिया गया है। फिर से रिपीट करूंगी इसकी full form, entertainment and sports programming network, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, who become the president of the Asian football confederation, यानी कि एशियन या एशियाई फुटबॉल परिसंघ के अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अभी अभी एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन यानी एशियाई फुटबॉल परिसंघ के अध्यक्ष बने हैं शेख सलमान बिन इब्राहिम अल खलीफा जी, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। याद रखिएगा, शेख सलमान बिन इब्राहिम अली खलीफा इनका पूरा नाम है और ये थर्ड टाइम बने हैं, ये भी इम्पोर्टेंट बात है, ठीक है, याद रखिएगा थर्ड टाइम ये बने हैं। और यहाँ पे मैंने एक मेंशन कर रखा है एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन, इसकी फुल फॉर्म एग्जाम में काफ़ी बार रिपीट हो चुकी है, मतलब प्रेसिडेंट ऑफ द एएफसी लिखा हो सकता है सिर्फ आपको, ये भी लिखा हो सकता है, या आपको एएफसी की फुल फॉर्म आ सकती है एग्जाम में। सो आपको याद रखना है एएफसी की फुल फॉर्म है एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन, और एएफसी यानी कि एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन कप, ये कब स्टार्ट किए गए थे? 2005 में, 2005 में ये कप स्टार्ट किए गए थे। नेक्स्ट देखिए, which company has been nominated with the global slag company of the year, यानी किस कंपनी को global slag company of the year के साथ नामित किया गया है या नामांकित किया गया है, मतलब उनको नॉमिनेट किया गया है। सो किस कंपनी को किया, किया गया है? टाटा स्टील को, ठीक है। और क्यों किया गया है ये भी इम्पॉर्टेंट है। Global slag company of the year ये है क्या, मतलब किनको ये दिया जाता है? एक्चुअल में जब स्टील बनाते हैं, ठीक है, जो उसकी वेस्टेज होती है ना, वेस्ट निकलता है उसमें, सो कौन सी कंपनी उसका किस तरीके से, किस अच्छे तरीके से मतलब उसका यूज़ करती है, उस कंपनी को ये दिया जाता है। सो टाटा स्टील ने इस वेस्टेज का अच्छा यूज़ करके अच्छे प्रोडक्ट्स बनाए हैं, इसीलिए global slag company of the year से नामित किया गया है टाटा स्टील को। और आपको याद रखना है, और इसी के साथ आपको याद रखना है ये नामित कहाँ पे किया गया है, तो याद रखिए fourteenth global slag conference and exhibition 2019 में, ठीक है, जो जर्मनी में हुए हैं, वहाँ पे ये इनको नामित किया गया है। नेक्स्ट देखिए, Who become the next high commissioner of India in the Cameroon Republic, यानी कि कैमरून गणराज्य में भारत के यानी इंडिया के अगले उच्च आयुक्त मतलब हाई कमिश्नर कौन बने हैं? सो कौन बने हैं कैमरून गणराज्य में भारत के अगले उच्च आयुक्त? राकेश मल्होत्रा जी, यानी इसका ऑप्शन फोर बिल्कुल सही आंसर है। राकेश मल्होत्रा जी है जिनको कैमरून रिपब्लिक यानी कि कैमरून गणराज्य के अगले, भारत के अगले, ठीक है, उच्च आयुक्त यानी हाई कमिश्नर बनाया गया है। सो आपको याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, C S I R done agreement with whom, यानी कि सी एस I R मतलब council of scientific industrial research. फिर से रिपीट करूंगी इसकी फुल फॉर्म और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और रिपीटेड है। Council of scientific industrial research ने किसके साथ अभी एग्रीमेंट किया है यानी कि समझौता किया है? सो किसके साथ किया है? इंडियन नेवी के साथ, यानी फर्स्ट ऑप्शन इसका सही आंसर है। और इसी के साथ आपको याद रखना है इंडियन नेवी के नए प्रमुख कौन बने हैं, कुछ टाइम पहले भी मैंने आपको बताया था, एडमिरल करमबीर सिंह जी। इसके साथ आपको ये भी याद रखना है। नेक्स्ट देखिए, David Malpass has been named as the chairman of which bank, यानी कि डेविड मलपास को किस बैंक के चेयरमैन के रूप में नामित किया गया है, मतलब नॉमिनेट उनको किया गया है। सो किस बैंक के लिए नॉमिनेट किया गया है इनको? वर्ल्ड बैंक के लिए, यानी ऑप्शन ऑप्शन सेकंड इसका सही आंसर है। सो याद रखिएगा। और वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई थी? 1944 में, यानी 1944 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी में, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, who is the industry head of Google India, who become आएगा, ठीक है, who become the industry head of Google India, मतलब गूगल इंडिया के उद्योग प्रमुख कौन बने हैं? सो किन्हें नियुक्त किया गया है या कौन बने हैं? म्यूरो कांगो, यानी इसका ऑप्शन सी बिल्कुल सही आंसर है। म्यूरी कांगो ये एक बॉलीवुड एक्ट्रेस है, अगर आपने इनकी मूवीज़ देखी हो, लाइक होगी प्यार की जीत मूवी में भी है ये, और भी काफ़ी मूवीज़ हैं जिसमें ये है, बादल मूवी में भी है। सो म्यूरी कांगो है जो इंडस्ट्री हेड बने हैं गूगल इंडिया के, याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, Silamboli Chellappan died recently, who was he? Silamboli Chellappan ji का अभी निधन हो गया है, वो कौन थे? एक्चुअल में इनका पूरा नाम है सिलम्बोली सु चिलप्पन, याद रखिएगा। सो ये एक ऑथर थे यानी एक लेखक थे और अभी इनका निधन हो गया है और ये तमिल लैंग्वेज के, याद रखिएगा, तमिल भाषा के ऑथर थे और तमिलनाडु से ही बिलोंग करते थे, आपको याद रखना है।
कई बार क्वेश्चन घुमा के आता है कि किस तमिल के लेखक का अभी हाल ही में निधन हो गया है। सो आपको बस रट लेना है कि ये तमिलनाडु के हैं और तमिल लैंग्वेज के लेखक हैं, ठीक है। सो इसके अलावा Haryana GK, Punjab GK, India GK, computer GK और एग्रीकल्चर, कोई भी आप बेस्ट बुक्स ढूंढ रहे हैं पीडीएफ के तौर पर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, उसे ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक्स है। मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में जल्दी से जल्दी। Thanks for watching.